आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल astrologer में। और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं धनु राशि वालों की शक्तियों के बारे में और उनसे जुड़ी कुछ खास बातें। धनु राशि का स्वामी ग्रह है गुरु और इसका संबंध अग्नि तत्व से होता है। ज्योतिष में इसके द्वारा हम ईमानदारी, स्वतंत्रता, डोमिनेट करने की शक्ति आदि का अध्ययन करते हैं। धनु से संबंधित रत्न होता है पीला पुखराज या फिर पीला हकीक। गुरुवार या थर्सडे इसका दिन है और इनसे संबंधित दिशा है पूर्व दिशा। धनु राशि की मित्र राशियां हैं मेष, तुला, कुंभ और सिंह। धनु राशियों के बेमेल राशियां हैं वृषभ, कर्क, तुला, कन्या और मकर। आइए अब जानते हैं कुछ और मुख्य बातें धनु राशि वालों के बारे में। धनु राशि का स्थान राशि चक्र के अंदर नवा होता है और ये गुरु ग्रह के द्वारा नियंत्रित होता है। इसके कारण इस जातक को उत्साह, विश्वसनीयता, आत्मशक्ति, किस्मत, ज्ञान आदि की प्राप्ति सहज में ही हो जाती है, अगर कुंडली में गुरु शुभ हो तो। कभी कभार ऐसे जातक ज्यादा पद लेने के कारण अहंकार के वशीभूत हो जाते हैं, जो कि इनके लिए नुकसानदायक भी सिद्ध हो सकता है। इनके पास सकारात्मक शक्ति होती है और दूसरों को भी ये सकारात्मक कर सकते हैं। समाज में ये लोग अपनी विद्वता के कारण जाने जाते हैं। ये अपने समय का सदुपयोग करने में भी माहिर होते हैं। खोज करना भी इनकी एक आदत है और इसीलिए इनको घूमना भी पसंद होता है। काम में ये किसी की दखल अंदाजी पसंद नहीं करते हैं। ऐसे लोग जब किसी एक लक्ष्य को बना लेते हैं तो निश्चित ही उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए ये अपना पूरा बल लगा देते हैं। चूंकि धनु राशि का स्वामी ग्रह गुरु है, अतः कुंडली में इसकी स्थिति के अनुसार ही जातक का व्यक्तित्व होता है। अगर जन्म पत्रिका में गुरु शुभ अवस्था में हो तो निश्चित ही ऐसे जातक जीवन में बहुत तरक्की करते हैं। इनके जीवन में कोई ना कोई एक एम्बिशन होता है जिसके लिए ये लगातार पूरे जोर शोर से लगे रहते हैं।
वहीं अगर कुंडली में गुरु अशुभ अवस्था में हो तो ऐसे जातकों के गुणों में ऐसे जातकों के गुणों में कमी लाता है और जीवन में ऐसे लोग काफी संघर्षों का सामना करते हैं। अशुभ गुरु की अवस्था में जातक के पास लक्ष्य तो होता है, परंतु उस तक पहुंचने के लिए उन्हें रास्ता समझ नहीं आता। अगर बढ़ने भी लगते हैं तो किसी न किसी प्रकार की ऑब्स्टिकल्स उनके जीवन में बाधाएं उत्पन्न करते रहते हैं। ऐसे में यह जरूरी है कि अच्छे ज्योतिष को दिखा के सही उपायों को अपनाया जाए। तो देखा जाए तो धनु राशि के लोगों में बुद्धि भी होती है, बल भी होता है, लक्ष्य भी होता है और कार्य करने की शक्ति भी होती है। अगर सही तरीके से ज्योतिषी उपायों को अपनाया जाए तो ऐसे जातक निश्चित ही अपने जीवन में कुछ बहुत बड़ा अचीव कर सकते हैं। तो उम्मीद है इस वीडियो में आपको धनु राशि के बारे में काफ़ी कुछ जानकारियां प्राप्त हुई होंगी, जिसका इस्तेमाल आप अपने जीवन में करके अपने जीवन को सफल बना सकते हैं, स्वस्थ बना सकते हैं। इसकी सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर भी जाकर आप पढ़ सकते हैं, इन्हें शेयर कर सकते हैं और इसी प्रकार के अन्य ज्योतिषी वीडियो को लगातार प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।